जो जिनेंद्र भगवान को मान, jaini कौन होता है? जो जिनेंद्र भगवान की मानता है। जिनेंद्र कौन होता है? जो इन दोनों बातों को मानता है, है ना। और जिनेंद्र कहते किसे हैं? जिन्होंने इंद्रियों को, अर्थात क्या हो गए वो? वीतरागी। वीतरागी कौन होता है? जिसके अठारह दोष नहीं होते और चार बाहर के जो स्वरूप बताया है वह कौन होते हैं? वीतराग भगवान। अकेले कहने से काम नहीं चलेगा, वीतरागी अठारह दोष से रहित होना चाहिए। यदि वो दोष आपके और हमारे जीवन में है तो हम वीतरागी नहीं हैं। जिनेंद्र कितने होते हैं? दो। कौन कौन से? अरिहंत और ये दो पोस्ट हैं। होते कितने हैं? अनंत, अनंतानंत। समझ में आ रहा? इतना विषय समझ में आया कि नहीं आया? हम्म? जिसके अंदर अठारह दोष होंगे वो हमारा जिनेंद्र होगा क्या? नहीं हो सकता। हम उसको प्रणाम नहीं करेंगे, हम उसको मानेंगे नहीं, ना उसको मानेंगे ना उसकी मानेंगे। समझ में आ रहा? तो हम jaini कहलाएं। मछली को, दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलना है, कैसे बदलेगी? बदल सकती है कि नहीं? आप अपने दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल सकते हैं, कैसे बदलेंगे? ये आपका रिवीजन हो गया। समझे? क्या बदलना है? सोच बदलना, विचार। वो सोच ही सम्यक होती है, सोच ही मिथ्या होती है। मिथ्या सोच मिथ्यात्व है, सम्यक सोच सम्यक है। समझ में आ रहा? सोच को बदल। तो हम जिस जिनेंद्र को पूजते हैं उनके पास अठारह दोष तो होते हैं या नहीं? <clears throat> नहीं होते हैं। चार बाहर के भी, दो ही मुद्रा है, खड़गासन और पद्मासन। अस्त्र शस्त्र नहीं, अलंकार नहीं, वस्त्राभूषण नहीं, स्त्री आदि नहीं, है ना, ये बाहर के। फिर उनके पास होता क्या है? हर चीज नई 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 तो है क्या है? चार चीजें। कौन कौन सी? अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत सुख। ये चार चीजें हमारे अंदर है या नहीं है? हैं।
हैं लेकिन प्रकट नहीं है। बीज पड़ा है लेकिन उसमें वृक्ष प्रकट नहीं हुआ है। ये हमारे अंदर की चीज़ें बाहर से थोड़ी आई हैं, तो हैं तो हमारे पास, वो अनलिमिटेड हैं, हम कैसे हैं? लिमिटेड। तीर्थंकर के पास जो कुछ भी है वो नेचुरल है। समझ में आ रहा? हमारे पास पढ़ के ज्ञान आता है, देख के जानते हैं। सुख माना तो मिलता है, नहीं माना तो नहीं मिलता है। शक्ति विषय भोगों के लिए बहुत है, त्याग तपस्या के लिए नहीं है। ये आवरण है, ढकी है, है ना। इनको प्रकट करना है। जो इनको प्रकट कर लेता है वो जिनेंद्र बन जाता है। अभी तक अपनी चारों चीज़ें प्रकट हुई हैं क्या? आपके पास ज्ञान है, परिपूर्ण है या आधा अधूरा? कहीं का ईट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा, है ना। यहाँ से लिया वहाँ से लिया, यहाँ से पढ़ा वहाँ से चुराया, बोले ज्ञानी। समझ में आ रहा? दर्शन कितना देख सकते हो? जितना देख सकते हो उतना ही जानते हो। बैक पीछे का जानते क्या? नहीं। इसलिए हमारा दर्शन कैसा है? लिमिटेड। भगवान का वो आंखों से नहीं देखते, वो ज्ञान से देखते। समझ में आ रहा? सुख, हमारे सुख दुख दिन भर सुबह शाम सुख ही सुख रहता है कि बीच बीच में दोनों आते जाते हैं, वो भी हमारा परिपूर्ण नहीं है। शक्ति, रात्रि भोजन छोड़ दो, हम्म, ताकत नहीं है। आज चतुर्दशी है, एकासन नहीं होता महाराज, है ना, बड़ा कठिन है। जमी कंद छोड़ दो, ये बातें मत किया करो, वही वाली बताओ जो मजा आता है इसमें। ये खाने पीने का क्यों बीच में ले आते हो? समझ में आ रहा? तो हमारी शक्ति भी कैसी है? लिमिटेड। उनकी कैसी है? सर्वशक्तिमान ईश्वर। समझ में आया? पूरे ब्रह्मांड को डमरू सा बजा दें, पर बजाते नहीं है, है ना। नहीं तुम बोलो कब बजाएंगे, बजाते नहीं, लेकिन उनमें इतनी शक्ति है, अतुल्य बल, अनंत शक्ति के स्वामी है। जब आपको कोई कष्ट पड़े, पीड़ा हो, तो सोचना मुझ में अनंत शक्ति है, मैं इतनी सी वीकनेस आ गई, कमजोरी आ गई, अरे शरीर को आई, तू तो अनंत शक्ति का स्वामी है ना, तुझे काहे की कमजोरी आएगी। तो हमारी जो शक्तियां हैं वो सब कैसी हैं? दबी हुई हैं। इनको हमें उजागर करना है, उजागर करना है। तो बताइए, जिनेंद्र के पास जाएं या तुम्हारे पास आएं?
बुझा हुआ दिया बुझे हुए दिए को जला सकता है? बोलिए। हम्म? बुझे हुए दीपक को जलना है तो उसे कहाँ जाना पड़ेगा? जले हुए दीपक के पास जाना पड़ेगा। वो केवल जाना ही नहीं है, उससे स्पर्श भी करना पड़ेगा, तब उसकी ज्योति उसमें आएगी। परमात्मा परम ज्योतिर्मान है, हम बुझे हुए दिए हैं। समझ में आ रहा? अपने को प्रज्वलित करना है। लोग पजल में जीते हैं, क्या मालूम क्या है, है वीतरागता नहीं है, मेरे अंदर क्या है, उसके अंदर क्या है। एक बात ध्यान रखो, हमारे अंदर वो चीज़ भले ना हो, लेकिन जिसे हमने आराध्य बनाया है उसके अंदर वो चीज़ें ज़रूर हैं। ध्यान रखिए, इतनी श्रद्धा जिसके अंदर होती है वह सम्यक दृष्टि हो जाता है, वह जिनेंद्र भगवान के पथ पे बढ़ने लगता है। मैं अपने परिणामों को विशुद्ध नहीं कर पा रहा हूँ, ये मेरी अपनी कमजोरी है, लेकिन मैं जिसको पूजता हूँ उसके परिणाम परम विशुद्ध हुआ करते हैं। मैं जिसकी वंदना करता हूँ वो परम शुद्ध हुआ करते हैं, और जिसके चरणों में मैंने माथा रखा है वो हमारे जैसा नहीं हो सकता है, हमसे ज़्यादा विशुद्ध हुआ करता है। इतनी श्रद्धा रखो कि जो हमारे आराध्य हैं, जो हमारा भगवान है, मैं भगवान नहीं हूँ, लेकिन मेरी श्रद्धा भगवान को पूछती है। ध्यान रखना, जो केवल जाने हुए पर श्रद्धा रखता है वह कोई बड़ी बात नहीं है, जो अनजान पर भी श्रद्धा रखता है वो ज्ञानी हुआ करता है। समझ में आ रहा? उस पर श्रद्धा रखो। हम तो नहीं है ना भगवान, हमारे अंदर तो भगवान नहीं, हमारे अंदर तो केवल ज्ञान नहीं है ना, हम तो भविष्य और भूत नहीं जान सकते हैं, लेकिन जिसको पूज रहे हैं वो तो जानता है ना। समझ में आ रहा? ऐसी श्रद्धा के बल पे जो बढ़ता है, श्रद्धा और ज्ञान में क्या अंतर है? जो जाना जाता है वह ज्ञान है, और जो जाना नहीं गया, जो उसको मानता है वो श्रद्धा हुआ करती है। समझ में आ रहा? जिसे आज तक जाना ही नहीं है, मोक्ष जाके देखा है क्या? नहीं देखा। कोई अनुभव है क्या? नहीं। जिसकी अनुभूति होती है वह ज्ञान है, और जिसकी अनुभूति नहीं होती फिर भी हम जानते हैं वह हमारी श्रद्धा हुआ करती है। ज्ञान और श्रद्धा में इतना ही अंतर है। ज्ञान तो अनुभव से आता है, लेकिन श्रद्धा के पास अनुभूति नहीं होती है, लेकिन फिर भी वो उसे मानती है। समझ में आया? वो श्रद्धा होती है। क्लियर हुआ? नहीं हुआ? कोई डॉक्टर बन के डॉक्टर बनता है क्या अनुभव लेके? बोलो। जो बच्चा डॉक्टरी पढ़ता है तो वो डॉक्टर बनने के बाद डॉक्टर का अनुभव आता है कि पढ़ते ही आ जाता है? बोलो। पढ़ते ही आ गया तो वो तो फिर पढ़ का को रहा है आगे, वो तो बन गया डॉक्टर। समझ में आ रहा? पढ़ने के बाद तो ज्ञान आता है। जब वो डॉक्टर बन जाता है तब अनुभूति होती है, लेकिन जब तक डॉक्टर नहीं बना तब तक श्रद्धा होती है कि मुझे डॉक्टर बनना है। जिनेंद्र बन के जिनेंद्र को जानोगे कि हम जैसे लोग जिनेंद्र को जानेंगे, हमें जिनेंद्र का अनुभव नहीं है। एक बात ध्यान रखना, कोई भी हर चीज़ दुनिया में अनुभव से नहीं आती है, कई चीज़ श्रद्धाओं से भी मिला करती है। एक बात बताइए, आप दुकान जाते हैं, श्रद्धा से जाते हैं या अनुभव से जाते हैं? श्रद्धा है कि एक आध तो फंसेगा, है ना, एक फंस गया तो काम हो जाएगा। समझ में आ रहा? श्रद्धा है ना, क्या चीज होती है? सबसे पहले श्रद्धा होती है, ज्ञान बाद में होता है। ज्ञान माने अनुभूति, और श्रद्धा यानी बिना अनुभूति के जानना। समझ में आ रहा? बिना अनुभूति के विश्वास रखना, वो श्रद्धा होती है। मोक्ष देख, पहले मोक्ष का अनुभव होगा कि पहले श्रद्धा होगी? ये वकील साहब बने अनिल जी, तुम वकील पहले ही बन गए थे पढ़ने के पहले या डिग्री के बाद? पहले क्या था? अनुभव था क्या वकालत का? ये अनुभव तो जिंदगी भर करना है। वकील कभी परिपूर्ण नहीं होता, प्रैक्टिस में ही रहता है। डॉक्टर हमेशा प्रैक्टिस में ही रहता है। समझ में आ रहा? तो क्या समझ में आई, मूल बात क्या आई? हमने भगवान को नहीं देखा है, लेकिन भगवान को जान सकते हैं। किसके दम पर? श्रद्धा के बल पर दाम जान सकते हैं। अनुभूति से जाना तो फिर श्रद्धा की कोई जरूरत नहीं हुआ। हर चीज एक गांठ बांध लेना, हर चीज जान अनुभव से नहीं होती है, कुछ चीजें श्रद्धा से भी हुआ करती हैं। आपका विवाह है अनुभूति से हुआ है या श्रद्धा से? नहीं हुआ, शादी नहीं हुई? हमसे पूछ रहे कुंवारों से, हम क्या जाने। पहले विवाह की अनुभूति होती या श्रद्धा होती कि ये मेरी लाइफ पार्टनर बनेगा? दुर्घटना से हो गए है ना। अनिल जी कह रहे वो तो दुर्घटना थी, घट गई ना, अनुभूति है ना श्रद्धा है। <laughs> समझ में आ रहा? एक विश्वास होता है ना कि जिस आदमी से आप विवाह कर रहे हो ये मेरा जीवन भर का साथी है। साथी पहले बन जाता है या पहले विश्वास होता है उस व्यक्ति, ये मेरी जिंदगी को अच्छे से किनारे लगा देगा, इसके साथ मैं अपनी जिंदगी जी लूंगा, ये मेरा लाइफ पार्टनर होगा। इसी श्रद्धा से तो शादी करता है ना। है नहीं आ रहा समझ में? बोलिए। हाँ, कभी-कभी श्रद्धा मिथ्या भी हो जाती है कि पार्टनर बनने की जगह वो हमारी आफत बन जाता है, है ना। तो क्या होता है, श्रद्धा के बिना कुछ नहीं होता।
और श्रद्धा में अनुभूति नहीं होती, ओनली विश्वास। समझ में आ रहा? विश्वास के दम पे आदमी अनुभूति तक पहुंचता है। नहीं आ रहा? गहरी बोर हो रहे पीछे, समझ में आ रहा? अनुभूति कब होगी? जब विश्वास के पथ से चलेगा। इसलिए महावीर ने पहले ज्ञान को नहीं रखा, पहले सम्यक दर्शन, उसके बाद सम्यक ज्ञान, उसके बाद चारित्र। समझ में आया? तो तुझे पहले अनुभूति नहीं होगी, पहले तेरा विश्वास होना चाहिए, फिर अनुभूति होगी, और फिर अनुभूति में जब तू डूब जाएगा वह तेरा चारित्र होगा। समझ में आ रही बात? यदि ऐसा सिस्टम नहीं होगा तो बोले नहीं पहले अनुभव हो। कई लोग ऐसे हैं ना, हमको तो अनुभव हो नहीं, हम नहीं मानते हैं। समझ में आ रहा? तो फिर मोक्ष कभी जाएगा ही नहीं। मोक्ष का अनुभव किसको होता है? किसी को नहीं होता। समझ में आ रहा? पहले क्या होती है? श्रद्धा। क्लियर हुई? तो अपन श्रद्धा के साथ मंदिर चलो। किसके साथ? तो श्रद्धा के साथ। बिना श्रद्धा के मंदिर जाओगे तो जीरो नंबर मिलेंगे। गलत करोगे तो जीरो, नहीं जाओगे तो नहीं। तो कई महानुभाव ऐसे बैठे होंगे, हाँ इसीलिए हम नहीं जाते। नहीं जाओगे तो भी फेल हो। समझ में आ रहा? तो भी कौन से पास हो जाओगे तुम? समझ में आ रहा? जीरो उस समय भी है, गलत तरीके से जाओगे उसमें भी जीरो हो, और उल्टा सीधा जाओगे उसमें भी जीरो हो, जीरो ही रहोगे। मैं चाहता हूं औरंगाबाद वाले जीरो नहीं, हीरो बन जाए इस चातुर्मास में। काय के हीरो बन जाए? जैन धर्म के हीरो बन जाए। समझ में आए? फिल्मों के हीरो बन के क्या करो? बेकार। वहां कपड़े फाड़ो, यहां उतारो। समझ में आ रहा? कपड़े फाड़ो तो गालियां मिलती हैं, सीटी मिलती है, कपड़े उतारो तो पूजा और आरती मिला करते हैं। कपड़े फाड़ना थोड़ी है ना? देखते नहीं फिल्म है, शर्ट उतार के डांस कर रहे पागल कहीं के। अरे तू उतार दे, सारी दुनिया तेरे सामने डांस करेगी, तुझे करने की जरूरत। ये सब नाचते रहते ना हमारे सामने, जय हो जय हो जय हो, है ना? समझ में आ रही बात? नहीं आ रही? क्लियर हो रही? तो कैसे चलें, कैसे हीरो बने? हम जो कुछ भी करें वो बिल्कुल सही होना चाहिए, परफेक्ट होना चाहिए, और पूरे पूरे नंबर लाने का प्रयास करिए। आप भगवान का दर्शन भी करें तो 33 मार्क्स लाने की कोशिश मत करो, 100 में से 100 लाने की कोशिश करो। ध्यान रखिए, क्यों हम 33 पासिंग मार्क क्यों चाहते हैं, सप्लीमेंट्री क्यों चाहते हैं, कम नंबर क्यों चाहते हैं, अरे अच्छा क्यों चाहते हैं? बहुत अच्छा चाहो। समझ में आ? मंदिर जाओ, बहुत अच्छे से जाओ। ऐसे क्यों जाते हो? हाँ ठीक है, कुछ तो पुण्य लगेगा, कुछ नहीं होगा, फिर गड़बड़ हो जाएगा। समझ में आ रहा?
पूरा होना चाहिए, परफेक्ट। मेरा नमन ऐसा होना चाहिए कि इस नमन का परिणाम हंड्रेड परसेंट मिलना चाहिए। बिजनेस में क्या सोचते हो? हंड्रेड परसेंट सक्सेस होना चाहिए। धर्म में ऐसा क्यों नहीं सोचते? लाइफ में क्यों नहीं सोचते? जिंदगी में क्यों नहीं सोचते? आप पति हैं, हंड्रेड परसेंट पति बन करके दिखाइए। ये ना हो कि पत्नी अगले जन्म में कहे कि ये मेरा सातवें जन्म होना चाहिए, भगवान अगले जन्म में दूसरा मिलना चाहिए। यदि ऐसा कह रही है तो आप हंड्रेड परसेंट पति नहीं। समझ में आ रहा है? हंड्रेड परसेंट पत्नी बनिए। और एक बहू यदि घर में आती है तो उसे हंड्रेड परसेंट बहू बन करके आना चाहिए, लेकिन वो पहले ही से सास बन के आती है। अब घर में कहां से सुख मिलेगा? ध्यान रखिए। सास को हंड्रेड परसेंट सास बनना चाहिए और मेरे जिनेंद्र के भक्त को हंड्रेड परसेंट भक्त बनना चाहिए। उसे अपना माथा यहां वहां नहीं रखना है। समझ में आ रहा? मैं हंड्रेड परसेंट मेरा शीश झुकेगा तो किसके सामने? जासो पूजो परम पद देव शास्त्र गुरु तीन। इसके अलावा कहीं झुकने का नहीं। समझ में आया? क्लियर हो रही? सौ में से सौ लाओ ना, हंड्रेड परसेंट जैन बनो ना, मिक्सअप क्यों रहते हो? कोई डाउट? गलत बोल रहा हूं? नहीं बोल रहा हूं तो खड़े होकर बोल दो कि नहीं ये नहीं चलेगा, हम मिक्सअप वाले रहेंगे, है ना। हंड्रेड परसेंट एक हिंदू है तो हंड्रेड परसेंट हिंदू बने, एक मुसलमान है तो हंड्रेड परसेंट मुसलमान बने, और एक जैन है तो हंड्रेड परसेंट जैन बनना चाहिए। उसको मिक्सअप नहीं होना चाहिए। मैं नहीं चाहता तुम हमारा धर्म लो हम तुम्हारा धर्म लें। एक श्वेतांबर है तो हंड्रेड परसेंट श्वेतांबर होना चाहिए और एक दिगंबर को हंड्रेड परसेंट दिगंबर होना चाहिए। तो तुमने जीवन में कुछ उपलब्ध किया है। समझ में आ रहा? नेतागिरी नहीं कि गंगा गए तो गंगादास और जमुना गए तो हम्म, इलेक्शन आया तो राम जी याद आ गए और इलेक्शन गया तो राम जी को ही भूल गए। हंड्रेड परसेंट जो भी काम करो, एक माला फेरो तो हंड्रेड परसेंट नंबर लाने का प्रयास करो। ये नहीं कि नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम नमो आर्याणम नमो वज्राणम। कितने नंबर आ रहे हैं, कितने नंबर मिलेंगे इसमें आपको? मन वहां जा रहा है, दिमाग वहां है, दृष्टि वहां है, मंदिर गए पता ही नहीं कैसे नमस्कार, कैसे प्रणाम, कैसी वंदना, कितने नंबर मिलेंगे? बोलिए ईमानदारी से। नंबर भी आपको ही देना है, परीक्षा भी आपको ही देना है, आंसर शीट भी आपकी है, भविष्य भी आपका है और मार्क्स भी आपके हैं और डिवीजन भी आपका ही है। कोई दूसरा नंबर थोड़ी देगा।
मेरी पूजा, मेरा दर्शन, मेरी माला, मेरा जाप, क्या भीतर से आवाज आएगी कि हंड्रेड परसेंट नंबर देगा? बोलिए, ईमानदारी होगी तो मिलेगा। और एक बात याद रखना, दुनिया में तो ले दे के नंबर बढ़ जाते हैं, यहाँ ले दे के कुछ नहीं होता है। यहाँ तो जो है सो उतने ही मिलेंगे। समझ में आ रहा? खुद को ही तो नंबर देना है अपनी ही आंसर शीट में। समझ में आ रहा? तो आए अपन दर्शन का हंड्रेड परसेंट फल प्राप्त करें। जब कर ही रहा हूं भगवान, मंदिर आ ही रहा हूं, पूजन कर ही रहा हूं, दर्शन कर ही रहा हूं, तो नंबर कम क्यों लाऊं? समझ में आ रहा? कितने नंबर आना चाहिए? जब मैं जिनेंद्र का भक्त हूं तो नंबर कम क्यों करूं? मैं पूरे के पूरे नंबर पाऊंगा, तब जाके ये मानव जन्म सफल होता है। अध कचरा नहीं, अध जल गगरी छलकत जाए, उससे कुछ नहीं मिलेगा। ये भी नहीं मिले और वो भी नहीं मिलना है। साधु बना हूं तो फिर हंड्रेड परसेंट साधु बनो, फिर संसार की इच्छाएं मत रखिए। और गृहस्थ बने हो तो हंड्रेड परसेंट गृहस्थ रखो, ध्यान रखना। फिर मंदिर में, फिर ऑफिस में समय सार लेके मत बैठो, वरना कस्टमर भाग जाएगा, ध्यान रखिए। व्यापार में हंड्रेड परसेंट व्यापारी हो जाइए और व्यवहार में हंड्रेड परसेंट व्यवहारी हो जाइए और अध्यात्म में हंड्रेड परसेंट अध्यात्म। आदमी कहीं का नहीं है, रोटी खाता है, रोटी कम खाता है, विचार ज़्यादा खाता है। खाना भी तुम हंड्रेड परसेंट नहीं खा सकते हो ईमानदारी से। कितनी रोटी खाते? दो चार। विचार कितने खा जाते उसमें? हजारों लाखों। ये करना है वो करना, पत्नी कह रही पापड़ पापड़ दूं क्या, उसके पता ही नहीं है क्या, नहीं क्या बोला पापड़, तो तू खा क्या रहा है, दिमाग खा रहा है या खाना खा रहा है? विचार करिए, हंड्रेड परसेंट पाइए। क्लियर हुआ? नहीं हुआ? तो मंदिर चलते हैं। पहला स्टेप चरण धोना, भगवान के अपने या महाराज के? महाराज के तो इतने धोते हो, अपने में कीचड़ लगा है। हे महाराज हे महाराज, मन शुद्धि वचन शुद्धि काय की शुद्धि है। चौके में ब्रह्मचारी चिल्लाते रहता, एड़ी से धो एड़ी से धो अच्छे से धो, नहीं महाराज के धोएंगे, अरे अपने भी तो धो लो, ध्यान रख। खुद के गंदे महाराज के दूध से फूल से ये रगड़ रगड़ के नाखून लगे तो लगे, हमको तो धोने से मतलब। समझ में आ? वो श्रद्धा है, भक्ति है, लेकिन खुद के भी साफ होना चाहिए। भगवान के अभिषेक से पहले किसका अभिषेक होना चाहिए? बोलो। पहले खुद नहा के जाना चाहिए ना, कि खुद तो नहाए नहीं, भगवान को नहलाने बैठ गए, नौ सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली, है ना। खुद की शुद्धि पहले ये देखो मेरे चरण शुद्ध हैं या नहीं हैं। मंदिर जाता हूं तो जूते चप्पल कैसे रखता हूं, मुझे हटाना पड़ते हटा देना, मुझे निकलना है। इतनी बड़ी समाज को चप्पल जूते कहाँ रखना ये नहीं आता।
रैक रखे हुए हैं वहां पर, कोई यूज नहीं करता है। ये तुम्हारा घर है या मंदिर है? भगवान का मंदिर है। जिस समाज को चप्पल जूते रखने की अकल नहीं है, वो भगवान को क्या पाएगा जिंदगी में। ध्यान रखिए, मैं देखता हूँ ना कितना गंदा रहता है, मंदिर को क्या बना रखा है। फिर ये कमेटी ने स्टैंड काय के लिए लगाए हैं? सो के लिए। कोई मंडल है क्या, एक फोटो खिंचा के नंबर पा लेंगे? है? जूते चप्पल की भी अकल नहीं अपने को। कहीं उल्टा पड़ा, कहीं सीधा पड़ा, गंदा पड़ा, कचड़ा पड़ा। जाते साथ मंदिर में पवित्र भाव होने से पहले मूड खराब हो जाता है, इतने गंदा है, क्यों लाइन से नहीं रखते हो? तुमसे अच्छे तो सरदार होते हैं जो गुरुद्वारे में अपने ही नहीं दूसरों के जूते भी चमका दिया करते हैं। तुम अपने ही संभाल के नहीं रख पाते हो। तुम्हारे मंदिर से सड़क से कोई निकले अजैन देखे तो कहेगा ये कैसे जैन लोग हैं, ये बड़ी शुद्धि की बात करते हैं, सोले की बात करते हैं, मंदिर का दरवाजा ही गंदा रखते हैं। समझ में आ रहा? एक नियम होना चाहिए, मंदिर में झाड़ू नहीं लगा सकते तो मंदिर को गंदा करने का भी अधिकार नहीं होना चाहिए। ध्यान रखें। क्यों गंदा करते हो मंदिर? स्वच्छ क्यों नहीं रखते हो? एक तरफ क्यों नहीं उतारते हो? तुम्हारे घरों में ऐसे ही रखते हो? बोलिए, कहाँ जा रहे हो? दर्शन करने। कितने नंबर मिलेंगे? मंदिर को गंदा करके अच्छे नंबर मिलेंगे? बोलिए, व्यवस्थित होना चाहिए ना, लाइन से लगाओ, जूतों का एक स्थान है वहाँ जूते रखो, पैर धो। तुम पैर धो या नहीं धो, ऐसी दशा है कि नहाने के बाद ही बिना नहाए लगते हो। समझ में आ रहा? पूछना पड़ता है नहा लिया क्या? वो भी बेचारा आईने में देखता कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया आज, है ना? तो पैर स्वच्छ रखो। पैर स्वच्छ नहीं है तो आप क्या शुद्धि लेकर जा रहे हैं मंदिर में? क्या शुद्धि लेकर जा रहे चौके में? गोबर लगा, कीचड़ लगी, गंदा लगा, बोले हे स्वामी मन शुद्धि वचन शुद्धि, स्वामी को भी दिख रहा काय की शुद्धि है ना, कोई शुद्धि मुद्धि नहीं। समझ में आ रहा? जैन लोग स्वच्छ नहीं रहेंगे तो कौन रहेगा स्वच्छ? विचार कर, बुरा लग रहा है? हाँ, काय को लगेगा? लग जाए तो सुधर जाओगे। तुम्हें तो ये भी बुरा नहीं लग रहा, दिक्कत तो इसी बात की है। <laughs> जे ही बुरा लग जाए तो सुधर जाओ, नहीं लग रहा महाराज, ऐसे तो बोलते ही रहते, अपने जूते तो वैसे ही पड़े रहेंगे। ध्यान रखिए। अरे बुरा लगना चाहिए, बुरा लगने के बाद मंदिर बड़ा व्यवस्थित दिखना चाहिए। पढ़ी पुस्तक, डाला कुछ, रख दिया, भग गए। जिनवाणी वहीं खुली पड़ी, पूजा की वहीं पड़ी, माला वहीं पड़ी। अरे ये तुम्हारा घर है क्या? भगवान का मंदिर है ना। इसको क्या माली पुजारी के हवाले कर रखा है? गंदा तुम करो, सफाई वो करे।
समझ में आ रहा? खुद को करना चाहिए। ये भी पूजा है, ये भी भक्ति है, ये भी पुण्य है। किराए के लोगों से पूजा नहीं कराई जाती। शास्त्रों में लिखा है दान, पूजा और संतान की उत्पत्ति किराए के लोगों से नहीं होती है, खुद करना चाहिए। समझ में आ रहा? तीन चीजों के लिए लिखा है, ये दूसरों से नहीं, ये खुद करो तो आपको नंबर मिलेंगे। चरण धो पहला, दूसरा स्टेप क्या है? मानस्तंभ की तीन प्रदक्षिणा लगाओ, बैठ करके उनको नमस्कार करो। तीसरा स्टेप क्या है? चौखट, दहलीज है ना, उसका स्पर्श करो, भगवान मंदिर के चरण हैं। फिर राइट पैर अंदर डालो। पांचवा स्टेप क्या है? तीन बार भगवान का दिव्य ध्वनि का प्रतीक, साढ़े बारह करोड़ वाद्य का प्रतीक, वह घंटा बजाओ। घंटा ही क्यों? क्योंकि उसको मूर्ख से मूर्ख भी बजा लेता है, ढोलक नहीं बजा सकता, हारमोनियम नहीं बजा सकता, सितार नहीं बजा सकता है, उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए। लेकिन घंटा ऐसा है कि गुरु घंटाल भी बजा सकते हैं, समझ जाके टन टन ही तो करना है, इसलिए उसको प्रतीक बना करके रखा। कोई भी बजा लेगा, अनपढ़ हो, गंवार हो, मूर्ख हो, पागल हो, है ना। ढोलक तो समझदार भी नहीं बजा सकता है, लेकिन घंटे को तो पागल भी बजा देता है। वह साढ़े बारह करोड़ वाद्य यंत्रों का क्या है? वह प्रतीक है, हर्ष का प्रतीक है। उसके बाद क्या करो? जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार, लिया प्रभु अवतार, जय जयकार, जय जयकार, जय जय जयकार करिए।
जय जयकार।
ओम जय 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 जैनम जयतु शासनम, बोलना चाहिए मन से, हाँ? धन्य हो गया मैं आपके दर्शन को पा करके। फिर इसकी ध्वनि कभी चुभती चुभती है घंटे की ध्वनि? बिल्कुल नहीं। फिर क्या करो? हाथ जोड़कर वेदी के पास जाओ। शांतिनाथ भगवान का मंदिर देखना, ऊपर क्या है? अभिषेक करते, नीचे यक्ष यक्षिणी है, जिन शासन देवी देवता। यक्षिणी किस तरफ बैठी है? लेफ्ट में या राइट में? पद्मावती माता कहाँ है? तो तुम राइट में क्यों जाते हो? हम्म? जो वहां बैठी है वेदी में वह भी लेफ्ट में है, और जो सामने रखी है वह भी। अब एक महिला आई, बोले महाराज हमारी तो बैठक व्यवस्था ऐसे ही है, तुम इनका ऐसे ही रहो, हमको क्या बिगड़ता है ना। बैठने की बात नहीं कर रहे हैं, काय की बात कर रहे हैं? दर्शन की। समझ में आ रहा? तुम काय में लगा दी बैठक में, कहां बैठे? अरे जहां बैठना वहां बैठो। बात किसकी चल रही है? दर्शन आपको।
श्राविकाओं को लेफ्ट से करना है, है ना, क्योंकि महिला हमेशा लेफ्ट में रहती है। बताया था ना, एक बहू आई, उसने कहा कि इस घर के राष्ट्रपति कौन है? बोले ससुर जी। बोले इस घर की होम मिनिस्टर कौन है? बोले सासू जी। इस घर का फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? बोले पति देव। इस घर का विदेश मंत्री कौन है? बोले देवर। तो बोले अब बेटा बहू तू बता क्या बनेगी? बोले मैं विपक्ष में ही बैठूंगी। <laughs> कोई कुछ भी बना रहे, मैं तो लेफ्ट में बैठूंगी, है ना। पार्टी किसी की भी हो, जीते कोई भी, हम तो विपक्ष के नेता बनेंगे, तुम्हारी हर चीज़ का विरोध करेंगे, समझ में यार, और कुछ नहीं करेंगे। तो महिलाओं का स्थान क्या है? लेफ्ट, हमेशा विपक्ष में, कोई जीते कोई हारे, अपन को तो विपक्ष का नेता बनना है, समझ में आ रहा? इसलिए भगवान आप भी कहाँ जाओ, लेफ्ट से दर्शन करो, समझ में आ रहा? फिर क्या करो, अगला स्टेप, अभी चावल नहीं चढ़ाना, नहीं तुम बहुत जल्दी पटकने की पड़ती है तुमको, है ना। डिब्बी रख दो एक तरफ और भगवान को अपलक दृष्ट्वा भवंत अनिमेष विलोकनीयम। ये तुम भगवान को लगाते हो कि तुम अनिमेष देखते हो, अरे तुम भी तो देखो उनको, समझ में आ रहा कि वो ही देखते रहेंगे तुमको, समझ में आ रहा? अपलक निहारो भगवान को, थोड़ी देर देखते रहो, पलक रोकने की कोशिश करो, क्योंकि एक दिन हमको अरिहंत बनना है, जिनेंद्र बनना है, वहाँ पलक झपकने नहीं मिलेगी, उसका अभ्यास अभी से प्रारंभ। थोड़ा तो नैनों को पलक मत झपको, समझ में आ रहा? अपलक देखते रहो जितना आपका सामर्थ्य है। ये नहीं कि अब खड़े हैं घंटा भर, आंसू आ गए, बहने लगे ना, इतना दुखने लगी आंखें, नहीं, एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन सेकेंड, जब तक आपका मन करे भगवान को निहारो। फिर अब क्या करो, निहारने के बाद क्या करो? देखो साइड में क्यों खड़े हो, किसी को बाधा नहीं हो और तुमसे भी किसी को बाधा नहीं हो। ये नहीं कि अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता, हम तो अपने दर्शन कर रहे, तुमको दिखे या नहीं दिखे हमको कोई मतलब नहीं, नहीं, दूसरों का भी ख्याल रखो। समझ में आ रहा? क्लियर हुआ? अब क्या करना है? पंचांग नमस्कार, पहला नमस्कार, तीन नमस्कार होते हैं। अब क्या करना, निहारने के बाद बैठ जाइए, पंचांग नमस्कार। कुछ लोग बोलते हैं साष्टांग नमस्कार, सा अष्टांग, आठ अंग। साष्टांग तो कोई कर ही नहीं सकता। आठ अंग कौन कौन से होते हैं? सिर, हृदय, छाती, कितने हो गए? दोनों हाथ कितने हो गए? दोनों पैर, पेट, पा, पीठ, कितने हो गए? आठ। करो अष्टांग नमस्कार, कैसे करोगे?
है? कैसे करोगे? लेट गए तो नमस्कार का अर्थ होता है भूमि स्पर्श। पीठ कैसे स्पर्श होगी? हैं? पीठ करते हैं तो सात अंग हुए कि आठ अंग हुए? नमस्कार का मतलब है आपका शरीर जमीन से लगना चाहिए। समझ में आ रहा? पीठ कैसे लगाओगे यदि आप ऐसे लेट गए तो? हैं? और पीठ लगाना है तो बाकी के नहीं लगेंगे, फिर, फिर पेट कैसे लगेगा? समझ में आ रहा? ऐसा नहीं होता। साष्टांग का अर्थ होता है आठ अंग, और आठ अंग में होता है पांच अंग और मन वचन काय। कितने हो गए? कितने अंग हो गए? कितने अंग हो गए? पांच। कौन कौन से पांच? उन्हें ही बोला है जो जमीन को टच कर जाएं। क्या क्या टच करेगा? आपका सिर, है ना, और दोनों हाथ, दोनों पैर। कितने अंग हो गए? कितने हो गए? पांच। दोनों पैर, दोनों हाथ और सिर, कितने हो गए? पांच। अब इसमें क्या जोड़ दो? मन वचन काय, कितने हो गए? ये होता है अष्टांग नमस्कार, है ना। वो लेटने लोटने वाला नहीं, है ना। क्लियर? वो भी है एक, लेकिन अपने यहाँ पंचांग और अष्टांग इसको बोला है, नहीं तो पीठ तो आपकी लग ही नहीं सकती जमीन पर। कैसे लगाओगे? सोचा है कभी? तो तो सात अंग नमस्कार हुआ, आठ कहाँ हुआ? क्योंकि यह शास्त्रों में लिखा है शिरोनति। शिरोनति का मतलब होता है जमीन से टच होना चाहिए आपकी नाक। कहते ना मैं अपनी नाक रगड़ रहा हूं, बोलते ना? नहीं बोलते? किसके सामने नाक रगड़ रहे? इनके? हट। किनके सामने नाक रगड़ना है? तीन लोक के नाथ। हे प्रभु मेरा नमस्कार, मैं आपके चरणों में अपनी नाक रगड़ने को तैयार हूं। कहाँ रगड़ते? नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। ना नाक रगड़ रहा, ना हाथ रगड़ रही, ना सिर रगड़ रहा है। बोले हो गया नमोस्तु, लिखा ना, पढ़ो। भक्तामर प्रणत मोलिमणि प्रभाणा मुज्योतिकम दलित सम्यक प्रणम्य जिन पाद युगम युगादा। सम्यक प्रणम्य, प्रणाम नहीं लिखा है, क्या बोला है? सम्यक प्रणम्य जिन पाद युगम युगादा। सम्यक प्रणम्य क्या होता है? सम्यक प्रणाम रोज पढ़ते भक्तामर, उपास भी कर रहे हैं। सम्यक प्रणाम में क्या होता है?
हम्म? किसे कहते सम्यक प्रणाम? बस पढ़ लिया, ये लो, हम्म हम्म क्या हो गया? बोले सम्यक प्रणम्य जिन पा। ये सम्यक प्रणाम ऐसे होता है सम्यक प्रणाम इसको कहते हैं। कितने नंबर मिलेंगे? मिलेंगे तो, लेकिन पासिंग मार्क्स चाहिए कितने हैं? तो प्रणाम कैसा होना चाहिए? सम्यक प्रणम्य होना है। सम्यक प्रणम्य शब्द दिया है। सम्यक प्रणम्य जिन पाद युगम युगादा वालंबनम भव जले पतताम जनानाम। किसको तारते हैं भगवान? जो सम्यक प्रणम्य करता है। क्या होता है सम्यक प्रणाम? कोई करके बता सकता है? मैं तो खड़ा नहीं हो सकता, देखो तुम लोग बता सकते सम्यक प्रणाम। अरे कैसे करते सम्यक प्रणाम? पांच अंग जमीन से टच होना चाहिए, हाथ, पैर, रगड़ो रगड़ो भगवान के चरण में अपनी नाक। नहीं, वहां जाते देखता हूं मैं वेदी पे मूर्ति के पैर में अपना सिर रगड़, पसीना और पहुंच जाते अपना। जो कोई सम्यक प्रणाम है क्या? उसको दूसरा गंधोदक लेने को घबरा जाए कि यार ये इसका पसीना मैं अपने माथे पे क्यों लगाऊं। ये कुछ, ये सब गलत चीजें हैं, ऐसे नहीं छुए जाते भगवान के पैर। उसको सम्यक प्रणाम नहीं बोला है, अपनी गंदगी पहुंच गए। समझ में आ रहा? कई आते हैं मेरे पैर में ऐसा रगड़ देते हैं, मुझे कमंडल से धोना पड़ता है, इनका सत्यानाश कर गया मैंने। सम्यक प्रणाम शास्त्रों में मूलाचार में लिखा है, भगवान से एक हाथ दूर रहकर प्रणाम करें। मुनि को लिखा एक हाथ दूर रहो। समझ में आ रहा? लेकिन वो मजा ही नहीं आता जब तक रगड़ा रगड़ी नहीं होती है, पेस्टी रगड़ा है ना, तब तक खाने में मजा ही नहीं है। समझ? सम्यक प्रणम्य, भगवान के चरणों में ये खोपड़ा नहीं रगड़ना है, प्रणाम करना है सम्यक के साथ। पांच अंग झुकाना है और मन से झुकना है, वचनों से भी झुकना है। हे स्वामी नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम, हे जिनेन्द्र नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम। ये वचनों से बोलते नहीं हो। हम्म। नमोस्तु, ये जैसे बड़ा एहसान कर रहे हो। हम्म? नमोस्तु महाराज, नमोस्तु महाराज। अरे तुम डांट रहे हो या नमोस्तु कर रहे हो? हम्म, तुम कर क्या रहे हो? या घर में झगड़ के आए तो भड़ास निकाल रहे हो? हम्म? हे स्वामी नमस्तुभ्यम, हे वीतराग नमस्तुभ्यम। सप्तमी लगाओ संबोधन, हे भो अरे लगाओ व्याकरण में, हे स्वामी नमस्तुभ्यम, हे जिनेन्द्र मैं तुम्हें प्रणाम करता हूं। क्यों?
नमोस्तु जिन शासनम ना, तब सौ में से सौ मिलेंगे। कैसे बैठना है? राइट पैर इस तरफ, राइट की तरफ। पंचांग कैसे बताऊं? हम्म, तुम लोग बताने की कसम खा के आए। हाँ इधर आओ, तुम ही आओ, अपन लोग ही बने सब ड्रामेबाजी, और इनकी डमी अपन ही बनो, ये तो नहीं उठेंगे, है ना। ये जो राइट वाला पैर है वो ऊपर होना चाहिए, हमें नहीं देखना, उधर दिखा। हाँ बैठ जाओ। ये राइट पैर, ये लेफ्ट ऊपर नहीं होना चाहिए। लेफ्ट कहाँ होना चाहिए? भगवान के हाथ कहाँ है? लेफ्ट वाला, राइट वाला कहाँ है? ऐसा समझ में आ रहा? ये राइट पैर ऊपर होगा तो अपने आप वो राइट दिशा में चला जाएगा। लेफ्ट को ऊपर करोगे तो मुद्रा उल्टी हो जाएगी, वो सम्यक नहीं कहलाएगा। समझ में आ रहा? सम्यक प्रणम्य, ये राइट वाला पैर ऊपर, फिर उसके बाद क्या करो? मुकुलित कमल हस्त शोभित सिरसा। क्या लिखा है? मुकुलित हस्त कमल शोभित सिरसा। पढ़ो जरा वंदना के बत्तीस दोष हैं नमस्कार करने के। कितने दोष हैं? थर्टी टू। यदि बत्तीस दोष लग गए, एक भी लग गया उसमें, तो आपका सम्यक प्रणाम नहीं है। बच्चों का खेल है, सम्यक प्रणाम बहुत कठिन है, निर्जरा कराता है। बत्तीस दोष हैं, हाथ नहीं टेकना। समझ में आ रहा? ऐसे बत्तीस दोष पढ़ो शास्त्रों में, वंदना के बत्तीस दोष हैं। भगवान की मूर्ति पे रगड़, सब दोष है, ये सब पाप बंध में कारण है। समझ में आ रहा? तो ऐसे पैर को मोड़कर हाथों को मुकुलित, ऐसा ये दोष है, ऐसा ये दोष है। कैसा होना चाहिए? मुकुलित। और ये कोहनी कहाँ होना चाहिए? कुक्षी में। ये कुक्षी है, ऐसी नहीं, कहाँ होना चाहिए? टच होना चाहिए। कहाँ से? ये कुक्षी भाग है ना, है ना, इसको कुक्षी बोलते हैं, यहाँ टच होना चाहिए। ये मुद्रा काय की हो गई? सम्यक प्रणाम। फिर इसको क्या करना चाहिए? तीन आवर्त। ऐसे नहीं, ए कई महिलाएं यूं लगी रहती, भगवान जाने गदा चला रही हैं, क्या कर रही हैं, तलवार चला रही हैं, लड़के आई हैं, क्या मतलब है ना। कोहनी नहीं घूमना चाहिए, कलाई घूमना चाहिए, है ना। तुम पूरा हाथ घुमा जलेबी सी बना देते हो, है ना। और एक बात याद रखो, दक्षिणावर्त। कैसा आवर्त लिखा है?
एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। कैसे घुमाते हो? क्लॉकवाइज नहीं, एंटी क्लॉकवाइज। समझ में आ रहा? एंटी क्लॉक समझ गए? घड़ी कैसी चलती है? ऐसी। हाँ, आवर्त कैसा होना चाहिए? कैसा? उल्टा, है ना? उसको बोलते हैं दक्षिणावर्त, है ना? उत्तरावर्त नहीं लिखा है शास्त्रों में। पीछे उठाओ तो ऐसी नहीं, ऐसी। नमोस्तुभ्यम भगवान। एक महिला आई, बोली आप उल्टी क्यों घुमाते हो? मैंने कहा तुझे आज सीधी बात समझ में आ रही है, तूने मार्क तो किया कि मैं उल्टी घुमाता हूं, अब तू सीधी हुई है। <laughs> जब मैं उल्टा होता हूं तब तू सीधी होती है। समझ में आ रहा? दक्षिणावर्त लिखा है, आवर्त ये तीन इस तरह से यूं यूं। फिर उसके बाद क्या करना है? शिरोनति, इस हाथ को मस्तक के ऊपर ले जाना है, है ना? तब तो नाक रगड़ेगी, और हाथ पे रख दोगे सिर तो नाक कैसे रगड़ेगी? समझ में आ रहा? सम्यक प्रणाम समझ में आ रही भक्ति? इस तरह से इसको आगे लाके अब नाक को कहां लगाना है? भूमि स्पर्श। झुको। अब देखो महावीर भाई, अपन तो बड़े पेट वाले हैं, अपने से तो ये होना नहीं है। भगवान तुम्हें पासिंग मार्क देना है तो दे दो। ये पेट बड़े इसलिए हुए हैं कि सम्यक प्रणाम नहीं किया है। है? समझ में आ, करते तो तोंद क्यों निकलती? समझ में आ रहा? अब इसको आगे करके झुकाओ, झुकाओ बिल्कुल आगे आगे हाथ जाना और ये मस्तक जमीन पे लगना चाहिए। ये होता है सम्यक प्रणाम। अब उठ जाओ, भगवान थोड़ी आएंगे उठाने। ना? समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? अब जिनके बड़े पेट हैं महाराज, वो क्या करें, है ना? ये मुद्रा जो पंचांग मुद्रा है, अष्टांग मुद्रा है, यही अष्टांग है, यही पंचांग है। महिलाओं को तो कभी भी ऐसे ही प्रणाम करना चाहिए और पिच्छीधारियों को ऐसे ही प्रणाम करना चाहिए, धोख नहीं देना चाहिए। समझ में आ? अब पुरुष के लिए लिखा वो वस्त्र पहने हैं, घुटने के बल बैठकर वह हाथ को आगे करके, महावीर भाई भी कर सकते हैं, मस्तक नीचे लगाओ, पेट सहयोग देगा, है ना? उसको बोलते हैं धोख। क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं नमस्कार, और उसको क्या बोलते हैं? ऐसी धोख नहीं जैसे खंडेल वालों में होती है ना, फोन में माँ साहब धोख करूं, एक इंच नहीं झुक रही है, एक इंच नहीं झुकी, माँ साहब धोख करूं, माँ भी कह रही ठीक है जा खुश रह। वो कौन सा दिल से बोल रही, वो भी जा खुश रह, है ना? ये धोख है तुम्हारी, माँ साहब धोख कर।
समझ? अब तुम बोलो माँ साहब तो वहां है, यहां से धोख कैसे करूं? एक बात याद रखना, तीर्थंकर अयोध्या में होते हैं और सौधर्म इंद्र स्वर्ग से प्रणाम करता है। सामने होना कोई जरूरी, आपकी सास पे इतनी श्रद्धा ही नहीं है, वो तो सामने कहना पड़ता है धोख करूं, बाद में तो ठोक करूं चलता है। हम्म? कई आते ना भैया वृत्ति में मेरे पास, इतनी जोर से दबाते हैं, ठीक ठाक करने आते ठोक ठाक के चले जाते। उसके बाद मुझे स्टाफ के लोगों से कहना पड़ता दबा दो थोड़ा, बोले क्यों, मैं इनका दर्द दे गया, आया तो दुआ देने था, दर्द दे के चला गया। चिपका रहे हैं पट्टी, क्या करें, नाखून से निपटा गए, पूरा मैल निकाल रहे कि चमड़ा निकाल रहे, समझ में आ रहा? हम्म? अब इतना क्यों दबाते हो? कोई हम चल रहे हैं, घूम रहे, काहे में थक गए महाराज, पूरे दिन तो वहां बैठे मंदिर में। वो इसलिए पैर दबवाते हैं, इसके माध्यम से श्रावक मुनि के निकट जाता है। बाकी कोई दर्द थोड़ी हो रहा है हमको। ए इनकी क्या दशा बनाते, वो एक दो है ना कलाकार, ए रगड़ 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 पीठ सिर, और ये बेचारे यूं कर रहे यूं कर रहे, उनको तो है धोबी पछाड़, निचोड़ निचाड़ के कपड़ा डाल गए, जाओ। ये भैया वृत्ति है, समझ? ऐसी होती है भैया वृत्ति। एक इधर से हाथ खींच रहा, एक इधर से हाथ खींच रहा, एक टांग खींच रहा, थोड़ी देर बाद तो झूले ही झुला देंगे वो। ये भैया वृत्ति, ये सेवा करने आए कि आफत करने आए हमारे? रात को देखो नजारा, हम चुपचाप देखते रहते, और उसमें भी चैन नहीं। महाराज पांच मिनट तो कर लें, हाँ गत बना दो हमारी, आजा पांच मिनट अपनी भड़ास निकाल लो तुम, हमारे निचोड़ के चले जाओ हमको पूरी तरह से। कमा सिर की क्यों नहीं करने देते? नहीं, ये मेरा सिर पुष्पदंत के अलावा कोई इस पे हाथ नहीं रख सकता है, ध्यान रखना। हाथ रखेंगे तो जिनेंद्र रखेंगे, और हाथ रखेंगे तो हमारे गुरुजन रखेंगे, आचार्य रखेंगे। तुम्हारा हाथ रखवाएं मैं ऐसे बाय, सोचिए नहीं कराना भैया, क्यों दबा रहे हो? जब इतना क्यों दबाती है समाज साधुओं को? हम तो कुछ नहीं करते ना, हम तो तुमसे कुछ बोलते भी नहीं, गुस्सा भी नहीं होते, फिर क्यों इतना प्रेशर में रखते हो? उसके बाद भी कह रहे कम प्रेशर, कम है महाराज अभी तो, अभी हम औरंगाबाद वाले नेचुरल कहाँ आए हैं दबाने को, अभी तो हम डर डर के दब, महाराज आपसे डर लगता है। मैं सोचता हूँ इस डर में इतना मुझे दबा रहे हैं, जिस दिन डर खुल गया उस दिन तो ये फ्री होके दबाएंगे, कमाल, हम चलने लायक नहीं बचे। अरे ये माध्यम है कि श्रावक यूं तो साधु का स्पर्श नहीं करता, एक भैया वृत्ति, एक आहार होता है जब महिला निकट आती है, और एक भैया वृत्ति होती जब पुरुष स्पर्श करता है। और क्या, पाद प्रक्षालन में निकट आता है। अब पाद प्रक्षालन की दशा भी बहुत खराब है, चरण प्रक्षालन को चरण रगड़न बना दिया है। अरे तुम क्या कर रहे हो? सम्यक है, क्या लिखा है? त्रैधार दे पायन पड़ो। क्या लिखा है? तीन धार देना, कलश ले लेना, चाहे दूध का हो चाहे जल का हो, जैसा हो, हमें कुछ लेना देना नहीं है, है ना हम दूध देख रहे ना जल देख रहे, हम तो ये देख रहे ये मलाई कब हटेगी, है ना। समझ में आ? ऐसा कलश लेके तीन धारा छोड़ना चाहिए। जन्म जरा मृत्यु विनाशनाय, ये है ही नहीं जन्म जरा, बस रगड़ दो महाराज को। बोले उनने जाप किया होगा, सारा पुण्य खसीट लो अपने पर, खींच लो पूरा। समझ में आ रहा? शोषण मत करो। समझ में आ रहा? जल लेकर के, चाहे महिला हो या पुरुष हो, पैर क्यों रगड़ते हो? हम्म बोलो, ऐसी तीन धारा में भाव अच्छे बनेंगे या यूं? अब क्या हो रहा, आदमी यूं कर रहा, महिला उस पर डाल रही है, अब उसका मैल, उसका हस्त प्रक्षालन हमारा पाद प्रक्षालन बन रहा है। कमाल है यार, तुम्हारा धुले धुलाए से हम अपने पैर धोएंगे। विचार करिए, सोचिए ललित भाव। ए, उसने पानी डाला, तुम्हारे हाथ में आया, हाथ का धुल के अब उसी हाथ से तुमने ऐसा भी किया होगा, कर ही लेते हो, लाओ महाराज पाद प्रक्षालन कर दे, सत्यानाश इस पाद। हाँ, उसको कौन लगाएगा माथे पे बताओ? हम्म? गंधोदक के लिए क्या शर्त लिखी है? निर्मलम निर्मलीकरणम निर्मलम। उससे पहले तुमने अपना मल लगा दिया, कह रहे निर्मलम, कहाँ है वो निर्मल? कोई हाथ नहीं लगना चाहिए। आप तीन धारा दीजिए, भक्ति भाव से दीजिए। आहा धन्य भाग्य मेरा, भगवान के चरणाभिषेक, चरण रगड़न, बिल्कुल हम पैर खींचे जा रहे, वो पकड़ा जा रहा हम के जैसे कबड्डी हो रही हो। जी कोई भक्ति है तुम्हारी? है? भक्ति का अतिरेक है, है ना? ऐसा नहीं है कि तुम अपमान के लिए करते हो, लेकिन वो क्या है? अविवेक। समझ में आ रहा? ऐसा धार छोड़ो, फूल लो, फूल ऐसे मारेंगे, अरे भगवान जैसे दूल्हा बारात लेके आया हो, जैसे सालियां जी, जीजा को मार रही हो फूल, है? ऐसे चढ़ाओ। पुष्पांजलि लिखा है, क्या लिखा है? पुष्प को अंजलि में लेकर उनके चरणों में रख दीजिए। समझ में आ रहा? नहीं आ रहा? सम्यक, नहीं तो नंबर है ना। सम्यक प्रणम्य करो, हम्म? अच्छा करो ना, गुरु को भी आनंद आ जाए और तुमको भी करने में आनंद। गुरु तो बेचारा टांग खींचे जा रहा, टांग खींचे जा रहा, वो अपनी तरफ खींचे जा रहा। क्या है, पैर धो रहे हैं, हाथ इतने लगा रहे कि हमारा आधा कमंडल तुम्हारे हाथ धोने में खत्म हो गया। अरे हमारा हमें धो लेने दो भाई, हमें भी तो कुछ काम करने दो। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? सम्यक प्रणम्य, पुरुष वर घुटने टेक करके बैठ करके धोख दे सकते हैं जिनके पेट बड़े हैं। भगवान थोड़ा बहुत तो रखता है छूट, है ना, नहीं तो फिर क्या मतलब है। और जिनके पेट अंदर हैं वो अच्छे से करें। सम्यक प्रणम्य जिन पाद। ये उल्टा क्यों करते हैं? किसी ने पूछा ही नहीं, ऐसा क्यों, एंटी क्लॉकवाइज क्यों बोला? हम्म, क्यों क्यों बोला? देखो, हे भगवान, हम संसार की भंवर में फंसे हैं। भंवर कैसी चलती है? क्लॉकवाइज। मैं उस भंवर में उलझा हूं, किसमें? मोह में, माया में, संसार में, विषय में, भोग में। मैं इससे निकलना चाहता हूं, तो निकलना है तो विपरीत चलना पड़ेगा कि नहीं? बोलो। संसार की भंवर से हमको निकलना था तो हम तुम्हारे विपरीत हुए कि नहीं? तुम कपड़े पहनते हो, हम नहीं पहनते। तुम एक हाथ से खाते हो, हम तो तुम्हारे विपरीत, तुम बैठ के खाते हो, हम खड़े होके खाते हैं। तुम दिन में कई बार खाते हो, हम एक बार खाते हैं। तुम बाल बनवाते हो, हम बाल उखाड़ते हैं। तुम्हें जो करना वो हमको नहीं करना। और तुमने भी कसम खाई जो इनको करना है वो हमको नहीं करना। समझ में आ रहा है, है ना? तो तुम वही वही करोगे जो तुम्हें करना। हम तुम्हारे जैसा बिल्कुल नहीं करेंगे, मत करो महाराज, हम भी तुम्हारे जैसा नहीं करेंगे। समझ में आ रहा? तो भंवर में जो उलझे हैं वो ऐसे काम करते हैं, और भंवर से जिन्हें उबरना है वो ऐसे काम करते हैं। समझ में आ रहा? संसार का भंवर है, तो अपन को ऐसे नहीं करना है। कैसे करना है? कैसे करना है? एंटी क्लॉकवाइज। समझ में आ रहा? इस तरह से करके क्या करना है अपने को, भगवान को बस आज इतना ही। समझ आए? नहीं तो भूल जाओगे। आज क्या सीखा?
पंचांग नमस्कार। अष्टांग क्या होता है, साष्टांग क्या होता है, धोक क्या होती है, चरण प्रक्षालन कैसे किए जाते हैं, पुष्प कैसे चढ़ाए जाते हैं, फेंक फेंक के मारो मत, पुष्पांजलि अर्पित करो। समझ में आ रहा? पुष्पांजलि छिपे बोलते हो कि नहीं? वो होता, मारो मत कि उनके चश्मा में उलझ जाए। अब बेचारे चश्मा पहुंच रहे, क्या करें, फूल पड़ गया जोर से, <laughs> है ना। मारना नहीं, विनय भाव, भक्ति भाव, आनंद के साथ उन पर करिए, है ना। जावाणी के ज्ञान से।